Good morning all dear student, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. बच्चों, आप लोगों का हार्दिक स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। मैं प्रदीप सर, आज हम क्लास लेके आए हुए हैं कक्षा सेवन गणित पाठ्य पुस्तक और प्रश्नावली देखेंगे 1.3 का अध्ययन करेंगे। अगर पिछले video को आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में बारी बारी से देखें, सबकी video अपलोड की गई है और आप ही लोग की सुविधा के लिए प्लेलिस्ट बना दी है, तो प्लेलिस्ट अवश्य देखें, विजिट करें। और उसके बाद अगर किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है, कुछ समझ में प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप comment यथाशीघ्र करें। आप लोग comment करने में विलंब करते हैं, क्या आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ रहा होगा? तो आगे की क्लास हम लगातार इसी तरह जारी करेंगे। और जो भी बच्चे सिक्स क्लास में पढ़ रहे थे उसका एग्ज़ाम भी हो गया है, अब वो बच्चे सेवन क्लास में आ गए हैं और सेवन क्लास की क्लास कंटिन्यू अब शुरू हो गई है। तो हिंदी, गणित, अंग्रेजी सभी विषय की बारी बारी से हम क्लास लेते आएंगे और अच्छी तरह से पढ़ाई आप करेंगे। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। बच्चों देख रहे हैं आपका क्वेश्चन क्या है कि तीन नंबर क्वेश्चन बना रहे हैं। पहला क्वेश्चन एक नंबर और दो नंबर नहीं बनाए हैं तो video प्ले लिस्ट में बनी हुई है, वहाँ से देखें या तो डिस्क्रिप्शन में देखें। तो अभी देख रहे हैं तीन नंबर क्या था, गुणनफल का चिन्ह क्या होगा यदि निम्नलिखित को एक साथ गुणा करते हैं तो। ये क्वेश्चन आपका है आठ ऋणात्मक पूर्णांक एवं तीन धनात्मक पूर्णांक। तो बच्चों बनाएंगे इसको, क्या करेंगे, देखिए कहता है आठ ऋणात्मक पूर्णांक एवं तीन धनात्मक पूर्णांक को यदि हम गुणा करते हैं तो उसका रिजल्ट क्या आएगा, धनात्मक आएगा या ऋणात्मक आएगा, ये कह रहा है। तो पहले बात को समझते हैं, आठ ऋणात्मक, तो मान लिया कोई भी चीज़, कोई भी ऋणात्मक पूर्णांक लेते हैं, जैसे आपका हो गया माइनस दो, फिर इसको लेंगे माइनस दो, फिर इसको लेंगे माइनस दो, ध्यान दें, फिर लेंगे इसको माइनस दो, फिर लेंगे इस तरह माइनस दो, फिर लेंगे गुना हम करेंगे माइनस दो। इस तरह यदि आठ अंक हम लेते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, तीन धनात्मक पूर्णांक लेते हैं। तीन धनात्मक पूर्णांक का मतलब ये होता है जैसे तीन गुना तीन गुना तीन इस तरह यदि लिखते हैं तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, ये कह रहा है। तो बच्चों ध्यान दीजिए, यदि आठ ऋणात्मक पूर्णांक होता है, यदि आपके पास आठ लिखा रहे और ऋणात्मक रहे तो उसको जब भी हम गुना करते हैं तो उसका रिजल्ट क्या आता है, उसका रिजल्ट प्लस होता है। इस बात को याद रखिएगा, क्योंकि आठ यदि आया और आठ अंक में किसी भी गुना करें, देखिए एक दो तीन चार पाँच, और आगे देखें तो इसको एक दो तीन चार पाँच, फिर इसको गुना करेंगे छः, फिर गुना करेंगे इसको सात, और फिर गुना करेंगे इसको आठ।
यदि सब में माइनस है तो क्या करता है, माइनस गुना माइनस क्या होता है, प्लस हो गया। फिर प्लस आपका माइनस गुना माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। फिर क्या करेंगे, माइनस गुना माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। फिर माइनस गुना माइनस क्या हो गया, प्लस। यदि आपके पास यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस आपका हो गया तो प्लस गुना प्लस करेंगे तो क्या होगा, प्लस होगा। और आपके पास करेंगे तीन धनात्मक पूर्णांक, तो तीन धनात्मक पूर्णांक प्लस है ही, तो क्या करेंगे, प्लस गुना प्लस करेंगे तो क्या होगा आपका, प्लस आएगा। इसका रिजल्ट आपका क्या हो जाएगा, यहाँ आपको धनात्मक लिखना है, ये आपको कहा जा रहा है, ये आपका आंसर हो गया। ये आपको समझाने के लिए बताए कि क्या इस तरह इसको किया जाता है। आइए अब यहाँ कहता है कि पंद्रह ऋणात्मक पूर्णांक, यदि पंद्रह टो ऋणात्मक पूर्णांक लेते हैं, पंद्रह टो लेते हैं, जैसे एक दो तीन चार जैसे लेंगे इस तरह से, जैसे लेंगे तीन गुना तीन, इस तरह जैसे तो पंद्रह टो यदि लिखेंगे और फिर गुना देंगे और फिर दस टो धनात्मक पूर्णांक देंगे तो उसका रिजल्ट क्या आएगा, तो उसका रिजल्ट क्या आएगा आप जान रहे हैं। यदि यहाँ पंद्रह धनात्मक ऋणात्मक या पंद्रह ऋणात्मक है तो इसका रिजल्ट आपका माइनस में आएगा, यानी ऋणात्मक में, और ये आपका धनात्मक में है तो ये तो धनात्मक में है ही, तो प्लस, ये प्लस और ये माइनस को जब भी हम गुना करेंगे तो क्या होगा, प्लस गुना माइनस को जब करते हैं तो क्या होता है, माइनस होता है। तो माइनस कौन सी संख्या हो गया, माइनस आपका ऋणात्मक हो गया, तो ये इसका रिजल्ट होगा, ये इसका आंसर ऋणात्मक होगा, ये आपको कहा जा रहा है। बच्चों समझिए बात को, पंद्रह ऋणात्मक यानी पंद्रह तो अंक माइनस वाला यदि हम गुना करते हैं तो क्या होगा, वो माइनस ही हो, चाहे कोई भी अंक लीजिए, दो तीन चार पाँच जो भी लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद कहता है दस धनात्मक पूर्णांक, यदि प्लस वाला धनात्मक किसको कहता है, जैसे आपका हो गया प्लस दो, फिर गुना करेंगे प्लस दो, फिर करेंगे गुना करेंगे प्लस दो, तो इस तरह यदि हम दस तो धनात्मक पूर्णांक लेते हैं तो क्या होगा, या तो यहाँ दो है तो आप यहाँ ले सकते हैं प्लस तीन भी ले सकते हैं, लेकिन आपका धनात्मक ही रहना चाहिए। आप यहाँ लेंगे प्लस पाँच भी लेंगे तो आपका रिजल्ट वही आएगा, लेकिन ये आपका नंबर जो है अलग होता है, इससे दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ सिंबल आपका देखना है कि सिंबल को क्या कह रहा है, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा, ऋणात्मक है। आइए चलते हैं अब सी नंबर क्वेश्चन को। कहता माइनस को बारह बार, समझिए बात को, माइनस को बारह बार यदि गुना करेंगे तो क्या होगा रिजल्ट, तो माइनस को यदि बारह बार गुना करेंगे तो रिजल्ट देखिए सम संख्या है, बारह बार सम संख्या है, तो इसलिए इसका रिजल्ट क्या होगा, धनात्मक, यहाँ लिखेंगे धनात्मक। चाहे यहाँ देखिए माइनस एक गुना फिर लिखेंगे माइनस एक, इस तरह यदि हम लिखेंगे बारह बार लिखेंगे तो क्या आएगा, धनात्मक आएगा, और अंत में क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, जो कि प्लस आपका धनात्मक चिन्ह को संबोधित करता है, तो इसलिए आंसर इसका क्या होगा, धनात्मक। कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। आइए चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बच्चों यहाँ देख रहे हैं डी नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, माइनस एक को टू एम बार, जहां एम एक प्राकृतिक संख्या है, तो प्राकृतिक संख्या क्या होता है, एक दो तीन जान रहे हैं, तो वही संख्या आपको यहाँ मान लिया गया। तो माइनस एक को टू एम बार जब गुना करेंगे तो क्या होगा, जब यहाँ दो ही है तो इसको जितने बार गुना करेंगे इसको माइनस एक गुना माइनस एक, ये क्या हो जाएगा आपका प्लस हो गया, प्लस टू हो गया। तो ये क्या हो गया आपका, ये धनात्मक हो गया, जो कि इस गुणनफल को इंडिकेट करता है। तो इसका आंसर क्या हो गया, धनात्मक। कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही सरल था। आइए चलते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन पर क्या कह रहा है। बच्चों ध्यान देंगे, क्वेश्चन नंबर फोर आ गया है आपके पास। इनका कहता माइनस एक के साथ गुणनफल क्या होगा। ध्यान दें, इनका माइनस एक के साथ किनका, इनका जो B number C number D number दिया है वही कहता है इनका। अब कहिएगा किनका, तो इनका, इसका यानी माइनस बाईस, यानी इसको हल करते हैं तो अब कैसे इसको बनाएंगे ध्यान दीजिए। ये आपका माइनस बीस है, तो ये माइनस बीस को गुना करेंगे किससे, माइनस एक से, ये कहा रहा है। तो इसका रिजल्ट क्या आएगा ध्यान देंगे। तो इसको जब बनाते हैं अब कहेंगे इसको बनाएंगे कैसे, यहाँ आपका माइनस है, यहाँ माइनस हो गया, क्या हो गया प्लस हो गया, प्लस चिन्ह लिखाता नहीं है तो आपके पास क्या हो गया, ये बाईस हो गया, ये आपका आंसर है। बच्चों ध्यान दीजिए आप, यहाँ प्लस गुना प्लस बराबर प्लस होता है, माइनस गुना माइनस बराबर प्लस होता है, प्लस गुना माइनस बराबर माइनस होता है और माइनस गुना प्लस बराबर माइनस होता है। इस चीज़ को याद रखेंगे, इसी ट्रिक को फॉलो कीजिए। देखिए यहाँ माइनस आपका है, यहाँ भी माइनस है, यहाँ माइनस है, ये भी माइनस, तो दोनों को जब गुना करते हैं क्या होता है, प्लस होता है, प्लस हो गया। और बाईस का एक बार गुना करेंगे कितना होगा, बाईस हो गया। यही तो आपको कहा जा रहा था, कोई दिक्कत नहीं है। आइए सत्रह नंबर को देखते हैं, इसको हल करते हैं। यहाँ लिखिए हल, यहाँ लिखिए सत्रह बच्चों, सत्रह लिखेंगे और गुना आपके पास है ना माइनस एक लिखेंगे, यहाँ पर लिखिए माइनस एक। तो इसको आप बनाते हैं तो कैसे बनाएंगे, यहाँ अब कोई चिन्ह नहीं है, का इसका मतलब है यहाँ पर प्लस चिन्ह छिपा हुआ है। याद रखिएगा जिसमें जिस अंक में कोई चिन्ह ना रहे तो उसमें प्लस चिन्ह छिपा रहता है। तो प्लस और माइनस को गुना करते हैं। अब ये देखिए प्लस और माइनस को गुना करेंगे तो क्या होगा, माइनस होगा। तो यहाँ क्या लिखेंगे, माइनस लिखेंगे। और सत्रह को एक बार पढ़ेंगे कितना होगा, सत्रह होगा। यही आपका आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। आइए चलिए सी नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, सी नंबर को बना रहे हैं। सी नंबर क्वेश्चन क्या करें, जीरो। तो जीरो को यदि हम गुना करते हैं माइनस एक से करेंगे तो क्या होगा, अब देखिए जीरो से एक गुना करेंगे तो आपका क्या होगा, जीरो होगा। यही आपका आंसर हो गया। जीरो में नौ माइनस नौ प्लस कुछ नहीं रहेगा, लेकिन आपका क्या होगा, जीरो हो जाएगा। आइए चलिए डी नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, डी नंबर क्या बनेगा। अब यहाँ आपके पास एक है तो इसको लिखेंगे, हल लिख लीजिए। अब क्या करेंगे, एक गुना क्या है माइनस एक, इसी से करना है ना, तो माइनस एक। तो अब क्या होगा, ये प्लस आपका है, कोई चिन्ह नहीं है प्लस, तो प्लस और माइनस को गुना करेंगे क्या होगा, माइनस होगा। एक और एक को गुना करेंगे क्या होगा, एक होगा। क्या हो गया, माइनस एक आपका इज करेक्ट आंसर। उम्मीद है बच्चों आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बात को ध्यान देंगे कि सबके साथ में माइनस एक को गुना करने के लिए कहा रहा था, जो कि आप गुना कर दिए, जो अच्छी तरह आपको समझ में भी आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखें आपके पास पाँच नंबर क्वेश्चन क्या है कि उचित गुणों का उपयोग करते हुए गुणनफल ज्ञात करें। ये आपका A B C D E F G H, ये इतने आपका क्वेश्चन है। तो अगर आपको इसका video चाहिए तो video पाते ही comment अवश्य करेंगे, आपको अच्छी तरह से बताएंगे, सीखेंगे और लाभ उठाएंगे। तो ये video आपके लिए कैसा रहा आप comment अवश्य करेंगे और इसी तरह से आप नए नए टॉपिक प्रत्येक दिन आपके लिए लेके आएंगे ताकि आपका क्लास कहीं छूट न जाए। इसके लिए आप हमारे channel AtoZ study point channel को subscribe करें। आइए मिलते हैं नेक्स्ट video में। मेरे video को आप अंत तक देखें। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching my video.